तिलक काईकरम में शामील होने जा रहे चाचा बतीजे की सड़क दुरगटना में हुई मौत रीवा में अपने गाउं की ओर जा रहे थे मृतक चुरेटा थाना चेतर में हुई दर्दनाग गटना बता दें कि रीवा के चुरेटा थाना चेतर में वीतिरा तुई सड़क दुरगटना में दो लोगों की मौत हो गई है बताया जा रहा है कि मृतक रिष्टे में चाचा बतीजा लगते हैं जो वीतिरा त्री रीवा से अपने गाउं की ओर आ जा रहे थे गटना के सम्मन मृतक के परिष्टनों ने बताया कि संजय पटेल और आशीश पटेल रीवा में रहकर ठेकेदारी का काम करते हैं जिसमें आशीश पटेल संजय का चाचा लगता है बीतिरात बाइक सवार अपने गाउं बेला के पगरा गाउं तिलक काईकरम में शामिल होने के लिए जा रहे थे परिष्टनों को कहना है कि वैशाम को हमेशा गर की ओर निकलते थे रात तकरीवन 12 बजे परिजनों को अस्पताल चौकी से ये सूशन मिली की संजय पटेल और आशीश पटेल का एकसिडेंट हो गया है जब परिजन अस्पताल पहुँचे तो दोनों की मौत हो चुकी थी मौत के मौत के कारण सिर में गंबी चोट होना बताया जा रहा है ये गटना चुरेटा थाना चेतर के नहर के समीब होना बताया गया हाला कि अभी तक ये सपस्ट नहीं हुआ कि कि स्वाहन ने ठोकर मारी है या फिर वैखुद दुरगटना का शिकार हुए है इस पूरी घटना को लेकर पुलिस घटना इस्ताल का निरिक्षण कर रही है इसके साथ ही मृतकों के शोग का पियम कराय जा रहा है प्रस्तुत है परिजन से प्राप्त जानकारी के अंश रामा प्रसात पटेल जी ये रीवा से घर तरप जा रहे थे ग्राम पगरा में थाना रामपूर बगेलान के अंतर गता था वो लोग रीवा में रहते थे नहीं घर एक रहता था रीवा में लेकिन घर चला जाता था तो जो अभी मिली जानकारी के जो इस प्राट में मिला तो डिवाइडर में बलड उसके मिले हैं तक डिवाइडर लगा था वहांस बगल डाइबर्सं था वहीं पर उन ट्रक राए हैं आब और वांकी शितियां नहीं मालूम है रात के समय की बात नहीं कुछ कार क्रम कार में था परिवार में था कार क्रम उनके घर में नहीं था नहीं सामिलों डेली घर जाते थे रोज घर चले जाती तो अपर घटना का पता नहीं चला यह हुआ कि एक्सीडेंट से हुई है हमको बाराक बज़े के लगभग सुचना यहां से मिली संजे गांदी अस्पताल द्वारा दी गई और पूंचने पर पता चला कि यह आपका एंबुलेंस द्वारा यहां भरती कराया गया है अब यह मतलब यह दो लों जो परिवार के हैं वो का तमनती इसने का पता नहीं ह हमको उसकी कोई जानकारी नहीं है ना हम लोग घर वाले हैं तो पहचानते भी नहीं है